हेलो दोस्तों, जून की गर्मियाँ कैसी कट रही हैं? आज मैं लेके आया हूँ रिव्यू Shahid Kapoor की मूवी Bloody Daddy, जो कि आपको फ्री में देखने को मिल जाएगी Jiocinema पर। और जैसे कि पब्लिक का रिव्यू था कि पब्लिक कह रही थी कि ये जॉन विक टाइप की है, बट हाँ कुछ हद तक ये जॉन विक टाइप की लग रही थी। नो डाउट मूवी एंगेजिंग थी, बट फ्री में देखने को मिल रही थी तो और ये और भी एंगेजिंग लग रही थी। इतनी गर्मी में आप थिएटर तक जाएंगे इसलिए अच्छा तो मुझे यही लगा कि थिएटर का माल आपको ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ही मिल गया। Jiocinema ने तो कमाल ही कर दिया। वैसे बता दूं, जैसे मैंने ट्रेलर का रिव्यू दिया था और जैसी स्टोरी बताई थी ऑलमोस्ट स्टोरी वैसे ही निकली। बट मैं भी मूवी देख चुका हूँ, इसलिए आपको हर चीज़ एकदम डिटेल में बताऊंगा। मूवी स्टार्ट होती है Shahid Kapoor से, जो कि नारकोटिक डिपार्टमेंट के एक ऑफिसर होते हैं और उनको एक ड्रग्स का बैग मिलता है। ड्रग्स का बैग नहीं मिलता, जो कि उनका प्लान ही होता है उस ड्रग्स को बैग को पकड़ना। और ये पूरा जो प्लान बनाया होता है वो ड्रग्स माफिया को पकड़ने के लिए, यानी कि रोनित रॉय और संजय कपूर को पकड़ने के लिए Shahid Kapoor अपना प्लान बनाते हैं। एंड ये सब जो प्लान होता है वो सुमेर का होता है। सुमेर मतलब Shahid Kapoor के कैरेक्टर का नाम होता है। और ये सब प्लान इसलिए किया जाता है क्योंकि ड्रग्स के जो माफिया होते हैं वो बहुत बड़ी मतलब मात्रा में ड्रग्स के डीलिंग कर रहे होते हैं, जो कि ड्रग्स का पैकेट जो बैग होता है वो पचास करोड़ तक का होता है, जिसे Shahid Kapoor वहाँ से उड़ा ले जाते हैं। फिर जिसके बाद सिकंदर का जो ड्रग्स होता है वो कैसे उसको निकाले, इसलिए वो सुमेर के बेटे को किडनैप कर लेते हैं, यानी कि Shahid Kapoor के बेटे को। अब यह डील बन जाती है कि दोनों लोग एक एक्सचेंज ऑफर रख लें, यानी कि सुमेर का बेटा जब वो सिकंदर वापस करेगा तो सिकंदर को उसके पचास करोड़ का ड्रग्स वापस मिलेगा। यही सब चलता है पूरे होटल में, वो भी रात को बारह घंटे तक। बट ये मूवी का जब स्टार्ट होता है पंद्रह मिनट के बाद नाइट वाला सीन, उसके बाद मूवी काफ़ी सस्पेंस में चलती है, जिसको देखने के बाद काफ़ी मज़ा आता है। और अगर आप हेडफोन लगा के देखेंगे जो बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता है वो तो और मस्त लगता है। अब Shahid Kapoor अपने बेटे के लिए एक Bloody Daddy बनते हैं, क्योंकि ये जो ड्रग्स का बैग होता है वो मतलब कि सुमेर से खो जाता है, जिसके बाद से सिकंदर के पास उनका बैग नहीं पहुँचता है और उसके बेटे को एक थप्पड़ जमा देते हैं, जिसके बाद से कबीर सिंह वाले एक बार फिर से उसमें रूप देखने को मिलता है। और यही मूवी का मेन पॉइंट है, जिसके बाद से पूरी मूवी इसी के बीच चलती रहती है और पूरे रात यही चलता रहता है बारह घंटे कि बैग किसके पास है और या बेटा किसके पास है। और इसके बीच में जो एक्शन होता है वो तो कमाल की तबड़तोड़ ही एक्शन देखने को मिलता है। बट मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं आपको, ये जॉन विक टाइप की मूवी नहीं है। इसमें Shahid Kapoor की एक्टिंग एंड एक्शन दोनों अच्छा है, बट उस लेवल का नहीं है कि जॉन विक लेवल का मेल करे। उसके अलावा इसमें आपको एक्शन तो देखने को मिलेगा, बट जॉन विक लेवल का कंटिन्यूस विदाउट कट एक्शन देखने को नहीं मिलेगा। जो भी एक्शन देखने को मिलता है इस मूवी में वो एक कट कट करके देखने को मिलता है, मतलब दस सेकंड का या पाँच सेकंड का या हद से हद पंद्रह सेकंड का आपको एक्शन देखने को मिलेगा, वो भी कभी इधर कभी उधर। ऐसे फिक्स नहीं लगता है कि कंटिन्यूस कोई एक्शन चल रहा है एक से या दो मिनट तक। हाँ, ये मूवी उस टाइप की नहीं है जिस टाइप के आप सोच रहे होंगे कि मतलब जॉन विक टाइप की। हाँ, बट ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। आप जो भी देखेंगे सस्पेंस एकदम बना के रखती है और लास्ट तक बना के रखती है। और ओटीटी पे जिस हिसाब से उतारा गया है, जिस एक्शन के हिसाब से, वो सब एकदम परफेक्ट बैठ रहा है। आपको देखने के बाद ये नहीं लगेगा कि इसको देखने के बाद मेरा टाइम वेस्ट हुआ है। मूवी का फर्स्ट हाफ में जो स्टोरी एंड ड्रामा चलता है उसको तो ठीक ठाक लगता है और बीच बीच में कुछ कुछ एक्शन भी होता है, बट जो सेकंड हाफ के बाद स्टोरी के साथ एक्शन होता है और उसके साथ जो ट्विस्ट आता है वो तो कमाल का लगता है। और ये मूवी लास्ट तक ट्विस्ट बना के रखती है, आपको कंफ्यूज कर देगी, मतलब इसमें कौन सही है या फिर कौन गलत है, कौन माफिया या फिर कौन माफिया के साथ मिला हुआ है। अगर आप मूवी देखेंगे तो आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपको मतलब ऐसा बोरिंग लग रहा है या फिर इसमें इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा है या फिर सस्पेंस नहीं है। मूवी स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक ये इंटरेस्टिंग बना के रखती है। और जैसे कि आपको पता ही है Shahid Kapoor की एक्टिंग भी कमाल की होती है, बट इसमें जो थोड़ा थोड़ा सा कभी कभी लुक दिया है जो कबीर सिंह वाला, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा था, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। आप देखेंगे तो आप जरूर शेयर करिएगा तो मेरे वीडियो पे कि आपको कैसा लगा ये Bloody Daddy movie Shahid Kapoor की। अगर आपने मूवी पहले देख रखी है तो कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताइएगा मेरा रिव्यू आपको कैसा लगा या फिर मूवी में कुछ ऐसा लगा जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। वैसे आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।